अपनों के प्यार का अहसास। अपने छोटे शहर की ज़िंदगी को लिली पीछे छोड़ चुकी थी। अब वह मेगा सिटी की चमक धमक में खो जाने को तैयार थी। लिली का फ़ोन दोबारा बजा। यह उसके घर से इस हफ्ते आठवां कॉल था, लेकिन उसे अपने अपराध बोध का भान और परेशान करने वाले विचारों ने उसे कॉल रिसीव कर जवाब नहीं देने दिया। उनकी आंखों में आंसू थे। वह मन ही मन सोच रही थी कि इतने महीनों के बाद मैं क्या कहूँ। लिली को अपना करियर बनाना था, इसलिए उसने अपना घर पाँच महीने पहले ही छोड़ दिया था। जब वह अपनों को छोड़कर शहर के लिए ऐसे गई मानो जैसे कोई पंछी पिंजरे से छूटकर आकाश में उड़ान भरने निकली है। अपने छोटे शहर की ज़िंदगी को वह पीछे छोड़ चुकी थी। वह मेगा सिटी की चमक दमक में खो जाने को तैयार थी। दोस्त व रिश्तेदार बनाना, नए स्थानों पर घूमना फिरना आदि। इतनी आज़ादी का एहसास उसे इससे पहले कभी महसूस नहीं हुआ था। नए जीवन की शुरुआत करने की सोच उसके भीतर इस कदर हावी हो चुका था कि इस चाहत में उसने अपने पुराने जीवन से पूरी तरह से खुद को किनारा कर लिया था। इस चाहत ने उसे अपने परिवार को अपने मन से दूर धकेल दिया था। मगर जैसे जैसे समय गुजरने लगा, उसके नए शहर में नए जीवन का आकर्षण कम होने लगा। उसे अपने जीवन में घर का मोल है, इस बात का एहसास होने लगा था। उसके मन में परिवार में शामिल होने की खुशी, प्यार, देखभाल की भावना, इच्छा हिचकोले मारने लगे थे। वह अपने घर परिवार के लिए तड़पने लगी थी। लेकिन उसे यह समझ नहीं आ रहा था कि इतने महीनों की फ़ोन कॉल और घर के लोगों से भावनात्मक दूरी के बाद आखिर करे तो क्या करे। वह इसी उधेड़-बुन में पड़ी हुई थी, तभी दोबारा फ़ोन की घंटी बजी, मगर लिली काफ़ी संकुचित मन से जवाब दे पाई। कॉल रिसीव करते ही उधर से आवाज़ लिली के कानों में सुनाई पड़ी, लिली मेरी बच्ची, सब खैरियत तो है न? तुम हम लोगों का फ़ोन क्यों नहीं उठा रही थी? हम सभी लोग काफ़ी परेशान हो रहे थे। जब उसने अपने पिता की आवाज़ सुनी तो उसे दिलासा हुआ। वह अपने पूरे परिवार के साथ के लिए तरस रही थी, जो उससे बेइंतहा प्यार करते थे, भले ही वह कहीं भी क्यों न रहे या उसने कुछ क्यों न कर दिया हो, हर स्थिति में वह घर की लाडली थी। लिली ने फ़ोन पर झिझकते हुए कहा, पापा, मुझे आप सभी की बहुत याद आती है। क्या मैं कुछ दिनों के लिए घर आ सकती हूँ? बिल्कुल, ये तुम्हारा ही तो घर है। मैं इस हफ्ते के अंत में तुम्हें लेने आ जाऊँगा। यह सुनकर तुम्हारी माँ भी खुशी से झूम उठेंगी। लिली के पिता ने जवाब दिया। क्या आप मुझसे मिलने के लिए पागल नहीं हो? मैंने शायद ही कभी आपको कॉल किया हो या फिर आपके कॉल का जवाब दिया हो। मैंने आपसे हमेशा बहाना बनाकर बोल देती थी कि मैं व्यस्त हूँ, जबकि मैं खाली रहती थी। मुझे बहुत खराब लग रहा है, लिली ने अपने पापा से कहा।
ऐसा मत सोचो, हम आपसे खफा नहीं हैं, बल्कि हम सभी को आप पर गर्व है, क्योंकि हर माता पिता अपने बच्चों के लिए यही करते हैं, लिली के पिता ने जवाब दिया। अपने पिता के मुँह से यह बात सुनकर लिली को एहसास हुआ कि नए शहर में अपनी मनमर्जी से जीवन जीना और रोमांचक स्थानों का भ्रमण करना थोड़े दिनों के लिए एक सुखद अनुभव दे सकता है, लेकिन यह उसके परिवार का प्यार ही था जो उसे घर वापस ले जाने को आतुर है। आपको वीडियो कैसी लगी? वीडियो पसंद आई हो तो please like, subscribe and share करें। Thanks for watching video.